बसपा की बात की जाए तो बहन जी का मानना है कि बैंक वोट हमारा है, वहीं चंद्रशेखर आजाद की बात की जाए तो वो भी दलितों को अपना मान रहे हैं।
तो साथ ही साथ ये भी देखिए कि अभी तक बहुजन समाज बहुत आइडियोलॉजिकल और राजनीतिक है। किसी के घोड़ा गाड़ी देखकर या काफिले देखकर किसी की राजनीति से ये प्रभावित नहीं होता है। और जो आदमी एक सीट के लिए रोज आए गिर जाए।
पार्टी मैंने बनाई है, दलितों के लिए बनाई है, दलित मेरा साथ नहीं देंगे तो कौन देगा?
कि बहन जी के कभी भी किसी कार्यकर्ता पे आज तक किसी तरीके का एक मुकदमा नहीं लगा है। और चंद्रशेखर के तुम आप कार्यकर्ताओं को देखो, हर एक कार्यकर्ता पे पता नहीं कितने कितने मुकदमे।
नमस्कार, मैं अतुल शर्मा, आप देख रहे हैं News1 India और मेरे साथ कुछ लोग हैं, उनसे जानना चाहेंगे कि बैंक वोट क्या है और किसकी तरफ अब की बार बैंक वोट का रुझान है, यानी माना जाए तो दलित का रुझान किसकी तरफ है। बसपा की बात की जाए तो बहन जी का मानना है कि बैंक वोट हमारा है, वहीं चंद्रशेखर आज़ाद की बात की जाए तो वो भी दलितों को अपना मान रहे हैं। कुछ लोग हैं, उनसे जानना चाहेंगे। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
मेरा नाम डॉक्टर सुशील गौतम है।
सुशील जी, क्या कहना है कि दलितों पर देखिए राजनीति जो अटकती है, कहीं ना कहीं चंद्रशेखर आज़ाद अपनी तरफ बताते हैं, बहन जी अपनी तरफ बताती हैं, लेकिन दलित हकीकत में किसके साथ है?
देखिए, आप चंद्रशेखर आज़ाद का नाम ले रहे हैं तो चंद्रशेखर आज़ाद ने चुनाव लड़ चुके हैं, है ना, और वही नेता माना जाता है जिसके क्षेत्र में, अपने क्षेत्र में गृह जनपद में पकड़ हो। सहारनपुर में भी चुनाव लड़े, लड़वाया समाजवादी के साथ मिलके। इमरान मसूद के खिलाफ अभी मेयर का चुनाव हुआ था और समाजवादी की जमानत जब्त हो गई। दोनों ने उनके लिए कैंपेन किया था अपने कैंडिडेट के लिए, समाजवादी के कैंडिडेट के लिए। और चंद्रशेखर और जो अपने को लीडर ही मानते हैं दलितों का, तो सहारनपुर से लड़के दिखाए ना, पता चल जाएगा लीडर कौन है दलितों का। और बहन जी एमपी भी दो, दो हज़ार वोट से हारी थी पिछली बार सहारनपुर का, मेयर निकाला उन्होंने पिछली बार। तो साथ ही साथ ये भी देखिए, एमपी भी निकाला। तो साथ ही साथ ये भी देखिए कि अभी तक बहुजन समाज बहुत आइडियोलॉजिकल और राजनीतिक है। किसी के घोड़ा गाड़ी देखकर या काफिले देखकर किसी की राजनीति से ये प्रभावित नहीं होता है। हाँ, चंद्रशेखर अपना ढोल तमाशा बजा रहे हैं और जो आदमी एक सीट के लिए रोज आए गिर जाए वो दलितों का नेता नहीं बन सकता। दलितों का स्वाभिमान से कोई नहीं खेल खेल सकता। और जिस नेता ने ही अपना स्वाभिमान खो दिया हो और आ, अखिलेश यादव के सामने एक सीट के लिए गिड़गिड़ा रहे हो और रो दिए हो चैनल पे, भरे चैनल पे, उस उस आदमी को लीडर मान लिया जाएगा। हाँ, जहां आंदोलन हो रहे हैं वहां भीड़ों में घुस जाओ, अपने को लीडर डिक्लेयर कर लो, छत पे, गाड़ी की छत पे खड़े हो जाओ और अपने को लीडर घोषित करने की कोशिश करो। तो दलित राजनीति में सौ गाड़ियों की कोई जगह नहीं है। यहाँ वैचारिक, ये बाबा साहब अंबेडकर, कांशीराम की और दलित महापुरुषों की राजनीति की देन है जो हजारों सालों से लड़ी गई है। और मैं बहुत सारे इशूज़ हैं, धर्म को लेकर क्या इशू।
देखिए, सबसे बड़ा सवाल ये खड़ा होता है कि जब चुनाव नज़दीक आता है तो दलित याद आते हैं, उससे पहले दलित कोई याद नहीं करता। भाजपा की बात हो, भाजपा भी दलित याद करती है, कांग्रेस भी याद करती है, समाजवाद, समाजवादी की बात की जाए, अखिलेश यादव भी दलितों का भले की बात करते हैं, लेकिन दलितों का हकीकत में भला कौन करता है?
देखिए, हकीकत में भला संविधान को जो कॉन्स्टिट्यूशन रूप को इम्प्लीमेंट करना चाहती है वो bsp पार्टी है, और जो मनुवादी व्यवस्था को ला, ला, लाना चाहती है वो bjp party है, आरएसएस है उसके साथ, उसका संगठन है। तो जाहिर सी बात है दलित हमेशा मनुवादी व्यवस्था के खिलाफ ही वोट डालेगा, और वो अभी तक क्योंकि वो बहन जी के साथ उस मनुवादी व्यवस्था से लड़ता आया है, ये कांशीराम जी की विचारधारा और अंबेडकर की विचारधारा पर आधारित bsp पार्टी है, इसलिए दलित जो है इंटैक्ट जो वोट है अभी तक भी और आगे भी वो दलित जो है bsp के साथ इंटैक्ट रहेगा।
चंद्रशेखर के साथ नहीं रहोगे?
अरे क्या मतलब है, चंद्रशेखर एक सीट लेके दिखाए, एक सीट तो जीत के दिखाए, वो खुद ही गठबंधन के सामने गिड़गिड़ा रहा है, भैया मुझे भी गठबंधन में ले लो। तो ऐसे आदमी जो अपनी, अपने लिए ही चुनाव लड़ना चाहता हो, अपने लिए सीट मांग रहा हो, तो उसका पॉलिटिकल कैरियर क्या होगा, है ना।
तो आपको लगता है कि जो दलित समाज है वो एक सीट वालों के साथ नहीं है, विपक्ष वालों के साथ नहीं है, बहन जी के साथ है?
नहीं, दलित समाज पहले से ही बहन जी के साथ है और अभी भी बहन जी के साथ है। और मैं बताऊं, जो लोग मतलब लीडरशिप की बात कर रहे थे अभी, ये चंद्रशेखर जो लीडर बनने हैं ना, आज भी तुम जो युवा उनके साथ है, चंद्रशेखर के साथ में जो युवा हैं, तुम उनके माँ बाप के दिलों की धड़कन से बूझोगे तो आज भी उनके मुँह से बहन जी के लिए वोट बैंक की बात होगी और बहन जी को ही हमेशा सपोर्ट करते हैं उनके माँ बाप भी, क्योंकि युवा लोग भी चंद्रशेखर एक लाख
देखिए, युवा, युवा की बात की जाए, चंद्रशेखर की रैली में बहुत युवा इकट्ठे होते हैं, भारी संख्या में युवा इकट्ठे होते हैं, जयकारे लगाते हैं। क्या युवा चंद्रशेखर के साथ रहेगा या फिर बहन जी के साथ रहेगा?
नहीं, आप बताओ, सहारनपुर में भी इन्होंने चुनाव लड़ाया और गोरखपुर से चुनाव लड़े, क्या वोटों में तब्दील कर पाए युवाओं को? वोटों में तब्दील नहीं कर पाए ना, और नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वोट बैंक जो है बहन जी का है, दलित समाज और किसी का नहीं है। बहन जी ये निष्पक्ष है कि बहन जी को ही वोट देगा दलित समाज, और उन्होंने जो युवा उनके साथ लगे हुए हैं ना, उन्होंने माँ बाप से तुम घर में जाके पूछोगे ना तो वो भी बहन जी को ही कहेंगे।
चंद्रशेखर ये कहते हैं कि दलितों का हित मैं करूंगा, पार्टी मैंने बनाई है, दलितों के लिए बनाई है, दलित मेरा साथ नहीं देंगे तो कौन देगा?
नहीं, कैसे देंगे दलित समाज? रो रो के आप दिखाओगे, ऐसे समाज साथ देगा क्या? आप कहते थे मूछों पे ताव मार के कि मूछ नीचे नहीं होने दूंगा, आप तो नी-, खुद नीचे हो गए, मूछ तो मूछ। आप अखिलेश यादव के पैरों में गिड़गिड़ा रहे हो एक सीट के लिए, रो रहे हो ये, और इससे ज़्यादा दलितों की दुर्गति क्या कराओगे आप लोग?
तो ये दलित की दुर्गति है कि एक सीट मांगने के लिए पैरों में पड़ना पड़ रहा है। समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं अखिलेश यादव और उसी के साथ साथ पूर्व मुख्यमंत्री हैं, उनके आगे एक सीट के लिए गिड़गिड़ाना पड़ रहा है।
तो क्यों नहीं दी एक सीट भी, बताओ क्यों नहीं दी? मीटिंग करने के लिए तैयार नहीं हुए, मिलने के लिए उनके दो दो तीन चार चार तीन तीन दिन वहाँ पे पड़े रहे, मिलने के लिए तैयार नहीं हुए, एक सीट क्या देंगे उन्हें वो?
अरे बहन जी जब बुला नहीं रही, बात नहीं कर रही, तो फिर क्या करा जाए?
कौन कह रहा है बहन जी नहीं बुला रही?
बहन जी ने बुलाया था, लेकिन जिस आदमी की पहले ही पता लग जा कि ये गद्दारी कर सकता है, बहन जी उस आदमी को साथ नहीं लगाती। और एक बात और बताऊंगा बहन जी की कि बहन जी के कभी भी किसी कार्यकर्ता पे आज तक किसी तरीके का एक मुकदमा नहीं लगा है। और चंद्रशेखर के तुम आप कार्यकर्ताओं को देखो, हर एक कार्यकर्ता पे पता नहीं कितने कितने मुकदमे लगे हुए हैं।
तो आप गद्दार कह रहे हैं चंद्रशेखर को,
समाज के साथ गद्दारी है ये। आप युवाओं को मुकदमा लगा रहे हो।
आपका क्या कहना है भाई?
हमारा कहना तो एक ही बात है, चंद्रशेखर के लिए भी, अपने समाज के लिए भी। चंद्रशेखर के समाज कभी साथ ना था ना रहेगा। और जो एक और जो आपने कही है, चंद्रशेखर गिड़गिड़ा रहे हैं, उनकी वो सोच है। सहारनपुर वाले जो व्यक्ति है वो उसके गांव से तीस किलोमीटर झुटपलपुर गांव पड़ता है, वो कैसे नेता बन गया, उसको भी देखने की चीज़ चाहिए समाज को। उसके बाद भी है, लेकिन वोट बैंक जब जाएगा,
देखिए बहन जी नेता हैं, बात की जाए मुख्यमंत्री रही हैं, उसके बाद भी प्रदेश में सरकार चलाई है, बहन जी का शासन बहुत अच्छा रहा, लेकिन अब की बात की जाए तो युवा नेता है चंद्रशेखर, उसको बढ़ावा क्यों नहीं दे रहे हैं दलित?
उससे बढ़िया भी तो नेता आ गए हैं, हम उसे क्यों चॉइस करें? जब मुकदमे लगे हैं लड़कों को, जिस रैली में मुकदमे लगवाते थे, ऐसी जो राजनीति वो चाह रहे हैं, पुलिस प्रशासन को परेशान करके लड़कों को मुकदमे करके मुझसे ऊपर कोई ना जाए, इसलिए हमारे समाज ने एक आनंद जी आ चुके हैं, उन्हें चॉइस कर लिया लड़कों ने, उससे ज़्यादा हम किसी को नहीं मानते।